गवर्नमेंट जॉब्स की notification जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि सबसे पहले notification आपको मिले।
हाय हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, आपका स्वागत है इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको जो अपरेंटिस की notification आई है उसके बारे में बताने वाला हूँ। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, Mazagon Dock Shipbuilders Limited, एक government of India undertaking, dockyard road, Mazagon, Mumbai की तरफ से ये notification आया है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अंडरटेकिंग है और इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है M D L A T S slash zero one slash two thousand seventeen. और इसमें आपका online application in the prescribed format invited from Indian national for the selection of trade apprentice under the Apprentice Act 1961 for the following trades. तो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन इसमें शुरू हो गए हैं for the selection of trade apprentice for the year 2017। तो जो 2017 के लिए ये trade apprentice है। पहला है आपका ग्रुप ए का पोस्ट है जो टेंथ क्लास पास है उनके लिए, और ये group A post tenth class pass के लिए है। पहला है आपका इलेक्ट्रीशियन, इसमें आपका टोटल 27 पोस्ट है, वैकेंसीज हैं, उसमें से 16 जनरल कैटेगरी में, 7 ओबीसी कैटेगरी में, दो दो एसटी और एससी कैटेगरी में। नेक्स्ट आपका फिटर, फिटर ट्रेड में आपका 42 सीट्स हैं और इसमें आपका 24 जनरल कैटेगरी में, 11 ओबीसी कैटेगरी में, 4 एससी कैटेगरी में और 3 एसटी कैटेगरी में। नेक्स्ट आपका ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल के लिए यहाँ पे आपका 20 सीट्स हैं और उसमें से 12 आपका जनरल के लिए, 5 ओबीसी कैटेगरी में, 2 एससी कैटेगरी में और 1 एसटी कैटेगरी में। नेक्स्ट आपका पाइप फिटर है और इसमें आपका 25 सीट्स हैं, 15 जनरल, 6 ओबीसी और दो दो एससी एंड एसटी कैटेगरी के लिए। उसी तरह आपका स्ट्रक्चरल फिटर, इसमें भी आपका 14 पोस्ट है और इसमें 9 पोस्ट जनरल के लिए, 3 पोस्ट ओबीसी के लिए और एक एक post SC and ST candidates के लिए। और पहला जो आपका इलेक्ट्रीशियन एंड फिटर है, इसका आपका 2 साल का ट्रेनिंग पीरियड है और नीचे जो 3 पोस्ट है draftsman, pipe fitter and structural fitter, इसमें आपका 3 साल का ट्रेनिंग पीरियड है। और इसमें आपका पहला साल में आपका 6,930 पर मंथ मिलेगा, सेकेंड ईयर में आपका 7,920 पर मंथ मिलेगा और थर्ड ईयर में आखिरी साल में आपको 8,910 मिलेगा। और इसमें आपका एज 15 से लेके 19 साल के बीच में होना चाहिए एज ऑन 1 जुलाई 2017। नेक्स्ट आपका ग्रुप बी का पोस्ट है, ये ITI पास के लिए। पहला है आपका मेरीन पेंटर, इसमें आपका पंद्रह पोस्ट है और इलेक्ट्रिक मैकेनिक उसमें तीस तीस पोस्ट है, कारपेंटर में छः पोस्ट है और स्ट्रक्चरल फिटर में थर्टी एट पोस्ट है। और मेरिन पेंटर में आपका एक साल का ट्रेनिंग पीरियड है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में एक साल का, कारपेंटर में दो साल का और स्ट्रक्चरल फिटर में भी दो साल का। तो ये ऊपर का दोनों में आपका आठ हज़ार नौ सौ दस स्टाइपेंड मिलेगा और नीचे जो कारपेंटर और स्ट्रक्चरल फिटर है इसमें आपका फर्स्ट ईयर में सात हज़ार नौ सौ बीस और सेकेंड ईयर में आपका आठ हज़ार नौ सौ दस आपका स्टाइपेंड मिलेगा। और इसमें एज लिमिट आपका सोलह से इक्कीस साल के बीच में होना चाहिए और इसका आज ऑन डेट आपका एक जुलाई 2017 में। Next group C eight class pass है और इसमें आपका रिगर के लिए थर्टी फोर पोस्ट है और वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए अट्ठाईस पोस्ट है। और दोनों में आपका ट्रेनिंग पीरियड दो साल है। पहला साल में आप छः हज़ार नौ सौ तीस पर मंथ मिलेगा स्टाइपेंड और सेकेंड ईयर में आपका सात हज़ार नौ सौ बीस स्टाइपेंड मिलेगा और इसमें आपका एज लिमिट चौदह से लेकर अठारह साल होना चाहिए एज ऑन एक जुलाई दो हज़ार सत्रह। तो ये तो सारी आपका पोस्ट थे। नेक्स्ट देखते हैं एज रिलैक्सेशन क्या है। Upper age limit relaxation will be five years for S C S T candidates. तो तो S C S T candidates को पाँच साल का अपर एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा और ओ बी सी कैंडिडेट्स को तीन साल का अपर एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। उसी तरह आपका फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स के लिए दस साल का अपर एज रिलैक्सेशन है। तो मिनिमम एसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या चाहिए आपको? जो पहला है आपका ग्रुप ए टेंथ का, तो इसमें आपका candidate should have passed SSC first attempt with general science and mathematics. तो अगर आप टेंथ क्लास फर्स्ट अटेम्प्ट में पास हुए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। सिक्योरिंग मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क, तो आपका अगर फिफ्टी परसेंट मार्क मिनिमम होना चाहिए। और in case of passing criteria for best five subject taken general science mathematics should be in the part of qualifying board curriculum. तो आपका उसके साथ general science and mathematics as a subject होना चाहिए। नेक्स्ट जो आपका group B ITI pass student के लिए है, उसमें आपका educational qualification ITI first attempt in respective trades from government and government recognise institute. तो फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको पास अगर आप हुए हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल है और इसमें भी आपका मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क होना चाहिए एग्रीगेट में। और pass class for S C S T in first attempt only, आपको यहाँ पे फर्स्ट अटेम्प्ट में ही पास होना है I T I pass candidates. और I T I pass candidates other than marine painter, electronic mechanic, carpenter, fitter need not apply. तो आपको इसमें सिर्फ अगर आपका trade marine painter, electronic mechanic and carpenter and fitter, इसमें ही आपको अप्लाई करना है। अगर आप दूसरे ट्रेड में हैं तो आपको इसमें अप्लाई नहीं करना है। नेक्स्ट जो आपका ग्रुप सी का है, इसमें आपका एट स्टैंडर्ड पास होना चाहिए और उसमें भी आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में पास होना चाहिए और उसमें science and mathematics as a subject होना चाहिए। सिक्योरिंग मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क, तो आपका फिफ्टी परसेंट मार्क मिनिमम होना चाहिए और S C S T candidates के लिए आप फर्स्ट अटेम्प्ट में पास होने चाहिए। Through the qualifying criteria of 8th standard, the candidates with higher qualification may also apply. However, eligibility will be based on 8th standard qualification only. तो आप अगर एट से ज़्यादा भी पढ़ें तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका क्वालिफिकेशन एट स्टैंडर्ड का ही देखा जाएगा।
कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जैसे कि ITI pass candidates will not be allowed for group A and C. तो अगर आप ITI पास कैंडिडेट्स हैं तो आप ग्रुप ए और ग्रुप सी में नहीं डाल सकते, आपको सिर्फ ग्रुप बी में ही डालना है। One applicant will be eligible to apply for group A and C post both, but they are required to submit separate application. तो आप ए में भी भर सकते हैं और सी में भी भर सकते हैं। अगर ITI candidates नहीं है तो आप, तो आप group A and group C में भी भर सकते हैं, लेकिन आपको दोनों में अलग-अलग फॉर्म डालना होगा। Applicant belonging to OBC category are required to submit their caste in prescribed format. तो अगर आप ओबीसी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं और उसके लिए आप अप्लाई करते हैं ओबीसी कैटेगरी में, तो आप उसके लिए आपको कास्ट सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड फॉर्मेट में लाना होगा। तो फ्रेंड्स, इस पोस्ट की जो अप्लाई करने की लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। और ये, ये notification भी आप पूरा पढ़ सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही था, जो कुछ था मैंने पूरा बता दिया हूँ। अगर आप फिर भी अगर आपको कुछ डाउट है तो नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कमेंट एंड शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहूँगा। Thank you for watching this video. इस वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।